थाना पड़री में हुई हत्या का पुलिस में नौ घंटे में क्या खुलासा ग्यात होकी थाना पड़री शेतर अंत्रगत भरुया निवासी दिलिप सिंग की दो पुत्रिया अंजली उम्र करीब 15 वर्षे वनंदनी उम्र करीब 11 वर्षे जो घट से साइकल से बजार सब्जिले में वह साइकल की मरमत कराने निकली थी जो की वापस घड नहीं आई दिलिप सिंग दोरा स्थानी थाना पर तहरी दी गई प्राप्त तहरीर के अधार पर मुकदमा पंजिकत किया गया तत पश्चात पुलिस दोरा फ्रहत स्तर खोजबीन तथा तलाश के बाद रात्री में अंजली को सकूशल बरामत कर लिया गया तता दूसरी पुत्री को बरामत गी हेतु पुलिस रियासत थी कि आज दिना अंक दो अक्टूबर को समय करी सवा आठ भुजे थाना प्रभारी पढ़री को घोरा रेलवे क्रॉसिंग के पास एक अग्यात लड़की का शव होनी की सूचना प्राप्त होई उक्तू सूचना प्रभारी पढ़री मय पुलिस बलमौके पर पहुचे शव की शिनाक्त दिलिप की छोटी पुत्री नंदनी के रूप में हुई जाचकर पता चला कि उसकी बहन अंजली बाउस के पुरेमी प्रभोत ने मिलकर नंदनी का गला दबा दिया था शक खो ठीकाने लगाते हुए रेलवे पठ्री पर रख दिया ताकि किसी पर शक ना हुँ अंजली दोरा बताया गया है कि मेरे माता पीदो दोरा मेरे सास्तो तेला विवार किया जयता था तथा नंदनी को ज़्यादा प्यार दुलार किया जयता था थाना पडरी जनफद मिर्जापुर में दो सगी पहने अपने खर से साइकिल से सबजी और लेने के लिए निगली थी काफी देर साम तक जब नहीं आई हो तो पुलिस को करीब 9-9 बुजे थाना पडरी को सुचना मिलती है उसमें सभी अधितारी पुल्सदिशक नगर और से लेकर सियुसरा और इंस्पेक्टर पड़री सभी सक्री होते हैं और उनकी टीम सक्री होती है रातो रात इसमें विवन अस्थानों पर जहां मिलने के अस्थान थे जहां इसदारियां थी और जो हम लोग पता किया था पूस पुस्ताच की जाती है, पुस्ताच के बाद ये गटना सामने आती है, तो लड़की जो छोटी वाली थी, जो 11-11 साल की थी, उनके प्रेम में एक बाधा की रूपे सामने आ रही थी, जिसके लिए उनने टार्गेट करके उसको जहे, उसकी गलत अबा करके और ट्रेंड के साम पुरे टीम को संस्ट्रिव होकर समिदन सीर होकर हम लोग ततकाल प्रफाउस से सक्री हुए, और इसका प्रणाम है रहा कि 10 घंटे के अंदर हम ने इस घंटे इस घंटे इस घंटना को परदाफास भी कर दिया, मुल्जी भी पकड़ लिया, सारी परामादगी हो गई है, इ ड़ी मिल्या जच कर दिया।